आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan पर। वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। आज हम करने जा रहे हैं हमारी सातवीं की कक्षाओं के लिए हिंदी की वर्कशीट, जिसका नंबर है 19 और आज हमारी तारीख है 1 दिसंबर। शुरू करते हैं। आपको याद है हम कबीर जी के दोहों पर चर्चा कर रहे थे और पुनरावृत्ति यानी कि दोहराई कर रहे थे। इसी संदर्भ में आज हम आगे बढ़ रहे हैं और हम बात कर रहे हैं आज रहीम दास जी के दोहों की और उसके साथ सीख को अपने जीवन में अपनाएंगे भी। तो शुरू करते हैं रहीम जी का पहला दोहा। जिस तरीके से आपको याद रखना है, हमने कबीर जी के दोहे पढ़े थे, उसी तरीके से रहीम जी के दोहे पढ़ रहे हैं। कबीर दास जी एक अलग व्यक्ति हैं और रहीम दास जी एक अलग भक्त हैं, बिल्कुल कबीर दास जी की ही तरह। अब बढ़ते हैं आगे। दोहा है, कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, विपति कसौटी जे कसे तेई सांचे मीत। मतलब कही कहते हैं रहीम जी, संपत्ति सगे, संपत्ति के सगे या संपत्ति के साथी बनत बहुत बहुरीत, बहुत सारे लोग बन जाते हैं, लेकिन विपत्ति कसौटी जे कसे, विपत्ति ही कसौटी तैयार करती है, यानी कि विपत्ति ही ये जांच करती है तेई साचे मीत कि हमारा सच्चा मित्र कौन है। कुल मिलाकर रहीम जी सच्चे मित्र की पहचान बता रहे हैं और वो बता रहे हैं जब हमारे पास धन संपत्ति होती है तो बहुत सारे लोग हमारे सगे संबंधी बनने के लिए उत्सुक रहते हैं, हमसे मित्रता करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनमें से हमारा सच्चा मित्र कौन है ये हमें तब पता चलता है जब हम पर कोई घोर मुसीबत या संकट आ जाता है, यानी विपत्ति आ जाती है। उस वक्त जो व्यक्ति हमारा साथ देता है, उस कठिनाई में हमारे साथ रहता है, वही हमारा सच्चा मित्र होता है। अब बढ़ते हैं आगे दूसरे दोहे की तरफ। जाल परे जल जात बही, तजी मीनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को तऊ न छाणति छोह। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जाल के पड़ने पर जल जात बही, जल जाता है बह, मतलब जब समुद्र में जाल डाला जाता है या नदी में जाल डाला जाता है तो पानी जाल के अंदर से बहकर वापस नदी में चला जाता है या समुद्र में चला जाता है। तजी मीनन को मोह, मीनन का मतलब होता है मछली, तजी छोड़ देता है, वह छोड़ देता है मछली का मोह, मतलब मछली के प्रति अपने प्रेम को छोड़कर वह अपने जीवन को बचाता है और वापस समुद्र में या नदी में जाकर मिल जाता है, बह जाता है। रहीम कहते हैं, मछली नीर को तऊ न छाड़ती छोह। मछली इसके बाद भी पानी के प्रति, नीर मतलब पानी, पानी के प्रति अपना प्रेम छोड़ नहीं पाती, तऊ न छाड़ती छोह, अपने प्रेम को छोड़ नहीं पाती है। जबकि जल उसका त्याग कर चुका है, उसके बाद भी मछली जल का त्याग नहीं कर पाती, उसके प्रति अपना प्रेम नहीं छोड़ पाती और वह उसके बिना अपना जीवन त्याग देती है। तो मछली का जल के प्रति प्रेम दिखाते हुए रहीम जी कहते हैं कि पानी में जाल फेंके जाने पर पानी बह जाता है, लेकिन मछली का प्रेम पानी के प्रति इतना सच्चा होता है कि वह उससे पल भर भी दूर नहीं रहना चाहती और उसके जाते ही, जैसे ही जल मछली को छोड़कर चला जाता है, मछली अपने प्राण त्याग देती है, यानी कि मर जाती है। अब बढ़ते हैं प्रश्न उत्तरों की ओर, देखते हैं आज हमने क्या सीखा। पहला प्रश्न है, मित्र शब्द के दो पर्यायवाची लिखिए। बहुत सारे शब्द हैं जो आप अपने दैनिक जीवन में प्रयोग करते हैं, मित्र के पर्यायवाची हैं, जैसे दोस्त, सखा, सहेली, बंधु। मेरी तरफ से आपके लिए उत्तर है यह सखा और मीत। आप चाहें तो अन्य उत्तर भी लिख सकते हैं। सच्चे मित्र की पहचान क्या होती है? सच्चे मित्र की पहचान यह होती है कि वह हमारे कठिन समय यानी कि विपत्ति के समय भी हमारा साथ देता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कौन किससे सच्चा प्रेम करता है, मछली पानी से या पानी मछली से? आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? यहाँ पर ये गलत लिखाई हुई है या गलत छपाई हुई है, मिसप्रिंट जिसे हम कहते हैं, ये के नहीं है, कह है, आप इसे ठीक कर लीजिएगा। मछली पानी से सच्चा प्रेम करती है और हम यह इस आधार पर कह सकते हैं कि वह पानी से अलग होने पर मर जाती है, किंतु पानी के प्रति अपना प्रेम नहीं छोड़ती। अगला प्रश्न हमसे पूछा गया है, पानी शब्द के तीन पर्यायवाची लिखिए। तो ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जिनका आप प्रयोग करते हैं जो पानी के पर्यायवाची हैं, यानी कि पानी के ही दूसरे नाम हैं। तो जल, वारी, तो ऐसे बहुत ही प्रचलित नाम हैं।
यहाँ पर वारी पर छोटी ई की मात्रा आएगी, कृपया इसे ठीक कर लीजिएगा। उसके बाद अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्या आपने किसी से सच्ची मित्रता निभाई है? कैसे? विस्तार से लिखिए। यहाँ पर आपको आपके अपने जीवन की कोई घटना लिखनी है, आपको जो भी घटना याद आए वह लिख लीजिए। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे प्रश्नों को छोड़ देते हैं, इसलिए इसका उत्तर मैंने अपनी तरफ से लिख दिया है। आप चाहें तो उत्तर को बदल कर लिखें। हाँ, मैं अपने मित्रों के प्रति सच्ची मित्रता का भाव रखता या रखती हूँ, क्योंकि हम ज़रूरत के वक्त हमेशा उनकी मदद करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मेरे प्रिय विद्यार्थियों, अगर आप चाहते हैं Maha Adhyayan की तरफ से आपको इसी तरह से वीडियो के द्वारा काम करने में मदद मिलती रहे, वर्कशीट के सॉल्यूशन मिलते रहें, तो इसके लिए ज़रूरी है चैनल पर वीडियोस को लाइक्स शेयर्स मिलते रहें, साथ में सब्सक्राइबर्स भी बढ़ते रहें। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी वीडियो के नीचे आ रहा है एक रेड कलर से लिखा हुआ सब्सक्राइब, क्लिक कर दीजिए, कलर चेंज हो जाएगा और लिखा होगा सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं ऐसे ही अच्छी सी वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। नमस्कार और धन्यवाद।